रांजा रांजा कर दीवें मैं अपर रांजा होई रांजा रांजा सर्तों नी मैं वी ना को पोई रांजा रांजा ना कर हीरे जग बदनामी होई पत्ती पत्ती जर जावे पर खुश्बो चुपना होई नमस्कार स्वागत है आपका हमारे इस खास पेसकस सलाम इसक में और आपके साथ मैं हूँ वर्शा प्रेमियो के लिए यू तो हर दिन खास होता है लेकिन वैलंटाइन डे इन प्रेमियो के लिए विसेस होता है आज वैलंटाइन डे है प्रेमियो के लिए खास दिन रोम से शुरू होकर वैलंटाइन डे आज ग्लोबल हो चुका है अपने देश में भी वेलंटाइन डे पूरी उत्सा से मनाया जाता है खासकर युवाँ में आज के दिन खासा उत्सा देखा जाता है बाजार में तरह तरह की गिफ्ट बेज़े जा रहे हैं जिने प्रेमी एक दूसरे को देकर अपने प्रेम का जहार करते हैं क्या है वेलंटाइन डे की एहमियत और क्यूं मनाया जाता है वेलंटाइन डे इस पर पेसे हमारा एक खासका इकरम सलामे इश्क अपने इस खासका इकरम में सबसे पहले हम आपको दिखाते हैं क्यूं मनाया जाता है वेलंटाइन डे भारत में इस अंतरास्टी ये पर्फ को एहमियत देने के क्या माइने हैं वलंटाइन दे में मौसम की क्या भूमिका होती है इस पर सरसरी नज़र डालती है हमारी ये खास रिपोर्ट फरवरी का महीना आते ही मौसम का मजास बदलने लगता है ठंड की ठिधुरन कम हो जाती है और गुल्जार हो जाता है बसंद बसंद अपने साथ फिजाओं में प्यार की खुश्बूख विखराता है इस वक्त को प्यार का मौसम भी कहते हैं प्रकृती में भी चैंचलता च्छा जाती है कोयल की गूग इसे और चैंचल कर देती है ये मौसम प्यार करने वालों के लिए खास होता है इसी माँ 14 फरवरी को दुनिया भर में मनाया जाता है प्रेम दिबस यानि वैलेंटाइंग डे वैसे तो लव वी की शुरुआत साथ फरवरी से रोज देन से ही हो जाती है इस पूरे हफ़ते का हर दिन होता है प्यार करने वालों के लिए खास और एहम पर इसमें सबसे खास होता है वैलेंटाइंग डे चली चली फिर चली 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 इश्क दी हवा चली वैलेंटाइन डे की शुरुआत सबसे पहले रोम से हुई उस समय वहा क्लोडियस नाम का एक राजा था जो दुनिया पर अपनी हुकूमत कायम करने के लिए सारी युवाओं को सेना में शामिल करना चाहता था लेकिन युवा अपने प्यार से जुदा नहीं होना चाहते थे इसलिए उन्होंने विरोध करना शुरू कर दिया प्लोडियस को ये परदाश नहीं हुआ और उसने एक अनोखा फैसला सुनाया उसने प्यार और शादी पर ही रोक लगा दी जिसकी वज़ा से सभी प्यार करने वालों पर बंदिशे लग गई ऐसे में वहां की युवा निराशा में डूब गए उनकी जिन्दगी तनहाईयों में कैथ होकर रह गई तब युवाओं के लिए सेंट वेलेंटाइन उनके लिए मसीहा बनकर सामने आए वो चोड़ी चोड़ी सभी प्रेमियों की शादिया करवाने लगे इससे वहां खुश्यों की लहर फैल गई लेकिन ये ज़्यादा दिनों तक लोडियस से छुपा नहीं रह सका उसने सेंट वेलेंटाइन को बंदी बना लिया और 14 फरवरी को उन्हीं सरे आम फासी दे दी तब से लेकर अब तक 14 फरवरी को हर प्यार करने वाले वेलेंटाइन डे के रूप में मनाते हैं इस दिन वो अपने प्यार का इजहार एक दूसरे को गिफ्ट्स और फूल दे कर करते हैं पूरी दुनिया के लोग अपने प्यार का इजहार करने के लिए इस दिन का बेसबरी से इंतसार करते हैं ब्यूरो रिपोर्ट डाइज न्यूस पटना तो ये तो थी वैलंटाइन डे की कहानी वैलंटाइन डे का सीधा संबंद प्रेम से होता है जिसकी वाक्या करने का प्रयास कई कवियों साहित्तिकारों और कहाने कारों ने किया किसी ने इसे समर्पन कहा तो किसी ने इसे भगती माना हर किसी ने अपने अपने तरीके से प्रेम की व्याक्या की लेकिन यह कहने में जितना शरल होता है व्याक्या उतनी ही कठेन मानी जाती है मुहबत एक लब्स है जिसमें सारी काइनात सिंटी होती है अपने अपने तरीके से लोग मुहबत की परिभाशा गड़ते हैं कोई सड़क बढ़ तो कोई नदियों की लहरों पर इसकी परिभाशा बनाते आसानी से मिल जाएंगे कोई कहता है कि यसाना है तो कोई इसे भगती मानता है कर लोगों को महबत में खुदा तो कर यों को खुदा में महबत नदियों को तेरी ज़जद जो इन सबसे हटकर कहा जाता है कि महबत में जिन्दगी की सारी सच्चाई चिपी होती है इसमें जो खुश्बू होती है उससे सारा ब्राम्हान भागता है इसके खिचाव से जाती और साम्रदाई की बेड़ियां भी दम तोड़ देती है तब ही तो आमिर खुश्बू ने अपनी रचनाओं में इसे भरपूर जगह दिया है जो आप दोड़ खाप दिलत सब ची नीरे मों से मैंना मिलाएगे मेना मिलाएके ये चापती रख सब शीरी मोसी मेना मिलाएके ये चापती रख सब शीरी मोसी मुहबत का एसास आम और खास सभी पर सर्चवर कर बोलता है राधा कृष्न की प्रेम कहानी जहां सद्यों से आम लोगों के बीच प्रचली थै वही ही रांजात के प्रेम में बड़ेदान की कहानी ने मुहबत की नई परिभाशा दी बिहार के छोटे से गाव में रहने वाले दश्रत माजी ने प्रेम के बल पर पहाड को पिगला दिया और इलाके के लोगों के लिए 22 सालों में पहाड को काट कर 75 किलो मिटर की दूरी कम कर दी तभी तो प्रेमी एक दूसरे से कहते नजर आते हैं तुम पास आए यू मस्कुराए तुमने न चाने क्या सपने दिखाए अब तो मेरा दिल जागे न सोता है क्या करूँ हाए कुछ कुछ होता है क्या करूँ हाए कुछ कुछ होता है तुम पास आए यू मस्कुराए तुमने न चाने क्या सपने दिखाए अब तो मेरा दिल जागे न सोता है क्या करूँ हाए कुछ कुछ होता है क्या करूँ हाए कुछ कुछ होता है बारहाल प्रेम एसको और मुहबत की जितनी वाक्या की जाए लेकिन धाई अक्षरों से बना ये शब्द बोलने में जितना सलल है इसकी परिभाशा उतनी ही कठिन है दुन्या के शुरुवात के साथ ही प्रेम ने यहां दस्तक दिया और दुन्या के बने रहने तक इसकी मौजूद की बनी रहेगी दर्श निर्ज के लिए राजगीर कुमार की रिपोर्ट यहां बात हो गया छोड़े से ब्रेक का ब्रेक के बाद हम आपको दिखाएंगे गुलजार ने क्या दी दिल की परिभाशा इश्क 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 सलामे इश्क